मैं कुछ मीडिया कवरीज ये आप लोगे सामने हाइलाइट करना चाहूंगा जिसमें क्लियरली दिख रहा है कि एक स्थाइपर जिसे एक टर्म भी बोली गई है रिवेंज ट्रेवल कि लोग जो घर में बैठे थे जो रेस्टिक्शन का समय था जब रेस्टिक्शन खोली जरूरी है कि कोविड एप्रोप्रियेट बिहेवियर पर हमारा उसी स्थाई से उसी स्तर से हमारा कारे चलता रहे नहीं तो हमारी एक भी भूल फिर से वारस को हमारे बीच में फैलाने के लिए उसको एक मौका देगी आप देखें जैसे हिल स्टेशन में लोग बिना मास्क की घूम रहे हैं बाजारों में बिना फिजिकल डिस्टेंसिंग के घूम रहे हैं यह ऐसा एक माहौल क्रियेट करेगा जिसमें अब तक जो गें इन टर्मस और मैनेजमेंट ओव कोविड जो हमने लिए हैं वह फिर से नलिफाय हो सकते हैं वह फिर से हम उसको भूल के फिर ह आप सबके सपोर्ट की आप सबके गाइडेंस की बहुत जरूरत है ताकि इस बिमारी से हम जूस सकें और हमें हमेशा यह समझना चाहिए कि वाइरस अभी ठका नहीं है वाइरस अभी भी हमारे बीच में हैं तो जरूरी है कि हम दो टूल बोथ सोशल वैक्सिन के रूप में हैंड हाइजीन, यूज अफ मास्क एंड फिजिकल डिस्टेंसिंग और वैक्सिनेशन इन चीजों पर हमारा उसी स्थाई पर कारे चलता रहे जब तक कि हम वाइरस को पूरी तरह से कंट्रूल ना कर सकें